नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों, इस समय हम हैं इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पे और हम आपके लिए आज बताने आए हैं कि इंडियन आर्मी में आप ट्वेल्थ पास करके ऑफिसर कैसे बन सकते हैं, इसकी पे कितनी होती है यानी कि सैलरी कितनी होती है, एज लिमिट कितनी होती है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होती है और जो भी अदर क्राइटेरिया होंगे वो हम इस पूरी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है और आपके काम की होगी। तो दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, इंडियन आर्मी के ऑफिशियल वेबसाइट पर इस समय ऑफिसर्स के दो ट्रेड्स के लिए, दो पदों के लिए मतलब भर्ती निकली हुई है। दो पद का मतलब ये नहीं कि टोटल वैकेंसी दो है, वैकेंसीज बहुत हैं, लेकिन यहाँ पर जो स्कीम है वो अलग अलग। एक है TES technical entry scheme और एक है TGC technical graduate course. तो आज हम बात करेंगे दोस्तों TES के बारे में। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, आपको टेन प्लस टू पास होना ज़रूरी है। अगर आप इंटरमीडिएट पास हैं तो आप डायरेक्ट इंडियन आर्मी में ऑफिसर बन सकते हैं। तो इसके दोस्तों जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं, तो हम इसके बारे में आज बात करने वाले हैं। तो यह है दोस्तों नोटिस जो कि मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है, Indian army permanent commission ten plus two technical entry scheme forty four. ठीक है, ये कोर्स का नाम है इसका, कोर्स कमेंसिंग फ्रॉम जनवरी 2021। तो ये जो दोस्तों भर्ती है वो जनवरी 2021 से ये कोर्स शुरू हो जाएगा। मतलब उससे पहले इसके क्या होगा कि पूरा प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर लिया जाएगा। तो जनवरी 2021 में आप ट्रेनिंग पे चले जाएंगे। तो आपके पास में एक सुनहरा मौका है इंडियन आर्मी में ऑफिसर के तौर पर भर्ती होने का। तो दोस्तों इसके कुछ मेन मेन पॉइंट्स होंगे जो कि मैं आपके लिए बताने वाला हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एलिजिबिलिटी का कॉलम दिया गया है। तो एलिजिबिलिटी में दोस्तों आपकी जो नेशनलिटी, नेशनलिटी होनी चाहिए वो इंडियन होना चाहिए। एक candidate must be an unmarried male and must be either be a citizen of India, subject of sorry Nepal और भूटान। तो अगर दोस्तों आप इंडिया के सिटीजन हैं और मेल हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों कुछ मेन मेन पॉइंट्स जो होंगे उनके बारे में हम आपको बताएंगे। ठीक है, जो सबसे मेन पॉइंट है दोस्तों वो है आपकी एज लिमिट का। तो आपको एज लिमिट यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, अगर इस भर्ती में आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सोलह साल से साढ़े उन्नीस साल के बीच में होना चाहिए। मतलब सिक्सटीन पॉइंट सिक्स मंथ से सेवन नाइनटीन पॉइंट सिक्स मंथ के बीच में आपकी जो है वो डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, एज होनी चाहिए। और जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों वो 2 जुलाई 2001 से 1 जुलाई 2004 के बीच में होना चाहिए। अगर आपकी 2 जुलाई 2001 से एक जु-, 1 जुलाई 2004 के बीच में डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कुछ मेन मेन चीज़ें हैं यहाँ पर, ठीक है। ये जो टोटल वैकेंसीज होंगी यहाँ पर दोस्तों 90 वैकेंसीज हैं यहाँ पे, ठीक है। और ये वैकेंसीज इंक्रीज और डिक्रीज भी हो सकती हैं, keeping in the organisation requirement at the point of time, ठीक है। तो अभी यहाँ पर 90 वैकेंसीज निकली हुई हैं। टाइप ऑफ कमीशन की बात करें दोस्तों तो आप देखेंगे ये परमानेंट कमीशन होगी आपकी, और on successful completion of 4 years of the course cadet will be granted permanent commission in the Indian army in the rank of lieutenant. तो आप 4 साल की ट्रेनिंग के बाद में डायरेक्ट लेफ्टिनेंट के पद पर नियुक्त कर दिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर जो आप देखेंगे ट्रेनिंग होगी आपकी, total training will be 5 years, details are as under. जो आपकी ट्रेनिंग होगी इस भर्ती के लिए वो आपकी 5 साल की ट्रेनिंग होगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपकी क्या होगी, बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग होगी जो कि आपकी ओटीए गया में होगी 1 साल की। उसके बाद में फेज 1 में आपकी प्री कमीशन ट्रेनिंग होगी 3 साल की, और फेज 2 में आपकी पोस्ट कमीशन ट्रेनिंग होगी 1 साल की, ठीक है। सीएमई पुणे, यहाँ पर आपकी जो है वो 5 साल की ट्रेनिंग कराई जाएगी, 4 साल की यहाँ पे और 1 साल की ओटीए गया में। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों। यहाँ पे हम नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी दी जाएगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में आपको पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ पर दोस्तों ओनली टेंथ पास, सॉरी, सॉरी ट्वेल्थ पास की ज़रूरत है। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो ये दी गई है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो आपकी होना चाहिए, only those candidates who have passed 10+2 examination और its equivalent with a minimum aggregated of 70% marks in physics, chemistry and math, ठीक है। तो आपके पास में मिनिमम ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। ट्वेल्थ में आपके पास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ होना ज़रूरी है। उसके बाद में आपके 70% मार्क्स होना ज़रूरी है। तो ये तीनों अगर आप जो शर्तें हैं वो पूरी करते हैं तो आप इस भर्ती में फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो के बारे में मैंने आपके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन और बाकी सब डिटेल बता दी है।
उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कुछ ये प्रमोशन क्राइटेरिया दिया गया है, इसके बारे में आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पर आपकी रैंक दी गई है, लेफ्टिनेंट कैप्टन, आपका कब का प्रमोशन होगा, पूरी डिटेल यहाँ पर दी गई है, ठीक है। तो इस नोटिस के लिए मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ पर दोस्तों एक बात आपको और बता देना चाहता हूँ कि आर्मी की जो ये भर्ती है TES technical entry scheme, इसमें आपकी हाइट और आपका जो वेट है वो मैटर नहीं करता है। आपकी कितनी भी हाइट हो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।